सडक दुरघटना में अंकुछ लगाने के लिए केंद्र सरकार द्वारा आईरेट नामक एक समीती का गठन किया गया है जो की सडक दुरघटनाओं के कारणों की जांच करती है जिसके तहट कुछ दिनों पूर्व पावर हाउस में हुई एक दुरघटना जिसमें एक पत्रकार यूज़ी की मृत्यू हुई थी इस दुरघटना की चार्च करने मंगलवार को एक टीम घटना स्थल पहुची इस टीम में क्राफिक DSP गुर्जीत सिंग, PWD अधिकारी, शेत्री अधिकारी अवं आईरेट के अधिकारी मौजूद रहे अधिकारियों ने दुरघटनाओं में रोक लगाने के लिए बनाई गई समीती के बारे में मीडिया को कुछ इस तरह से बताया जी आईरेट एक एप है जो यातायत पुलिस, RTO और PWD या हाईवेज जो डिपार्टमेंट जहां भी एकसिडेंट होते हैं क्योंकि कहीं पर भी रोड एकसिडेंट हो रहे हैं तो तीन कारणों से हो सकते हैं रोड की खामिया या जो आर्टियो याने गाड़ी या गाड़ी या गाड़ी या ड्राइवर की इस्तिति और तीसा पुलिस जो वहां पर मैनेजमेंट देख रही हैं वो तीनों के पेसिस पर हम यह जानना चाहते हैं कि दुर्ग बिला यह 36 गड़ एक्चुली 17 स्टेट्स को चुना गया है आई रेडे काप लॉंच किया गया है जिससे कोई भी एकसिडेंट की जानकारी तुरंत मिल जाएगी कहां पर हो रहा है और किन कम्यों के कारण रोड एकसिडेंट हो रहा है तो यह हम जानने के लिए यहां पर हां जॉइंट इंस्पेक्शन कर रहा है जॉइंट इंस्पेक्शन के तुरू हमें खामिया पता चल जाएंगी जिसवे डिपार्टमेंट की होंगी और अगर डिपार्टमेंट लेवल पे नहीं है तो फिर रोट पे हम क्या सुरक्षा उपाय कर सकते हैं उन उपायों को देखने के लिए आज हमने यहां पर मैं पहले बता हूं मैं वेपिंदेव अंगन आयरेट पुडेट का दुबदीशीट का मैनेजर जैसे कि आप जानते कि सर्दुर्गाटना है अपने हैं बहुत हो री शातिस गड़ में जिसकी ब्रिक्तिदर बहुत जादा है तो किंद्र सरकार के द्वारा स्टेट गवर्म पुलिष दीपार्टन को जोड़ा गया है पुलिष दीपार्टन में ट्रैफिक जो हमारे डिस्पी साथ वो नोडल बनाया गया है और पीड़ रूटना है कभी-कभी सब्सक्राइब के सहीं नहोंने कारण भी होता है इसके लिए पीड़ डूडी को रखा गया इसमें इसम पुलिष दीपार्टन का काम हो सके या कम हो सके जैसे कि अब देखें कि यहां पे ट्रैफिक विएस था अच्छी है को कोशिश करते पुलिस अपने कोशिश करते लेकिन लोगों का सहयोग नहीं मिल पा रहा है इसलिए एक्सेंट हो रहे हैं इतना कहूंगा लोगों से जनत इसके अंतर सडक शुरक्षा को लेके एक वेबसाइट एक डेवलप किया गया है ऐसे इस्थान यहां पे दुरगटनाएं होती है और जन हानी होती है किसी की मृत्ति होती है ऐसी दशा में संयुक तुरूप से जो विभाग हैं उस इस्थल का निरिक्षन करते हैं और निरि यह पहले बार प्रयास किया गया हमारे दौरा ऐसे स्पोर्ट में यहां पर एक नृत्ति हुई थी वहां पर हम लोगों के दौरा से निरिक्षन किया गया जैसा कि आप लोगों को पता है यहां पर एक सड़क दूर घटना वी थी जिसमें एक वेब पोर्टल के नियूज ए आई टी ओ और सड़क निर्मार एजेंसी पुलिस द्वारा सेयुक प्रूप से निरिक्षन किया जाना है उसी तारतम में हम यहां निरिक्षन करने आये थे और कारणों को खोज रहे थे कैसे क्या हुआ था कैसे एकसिडेंट हुआ और उसके काननों को खोज के उसका निदा इसके ताहत एजनसी निउप्त किया गया है जिसमें चार प्रमुख विभाग होते हैं स्वास्ताई भाग और प्वड भाग आटियो और प्रसाशन के लोग रहते हैं तो इसमें जुम्यदारी यही रहती है कि हम कम से कम इन जो रोड ट्रेफिक एक्सिडेंट है उसको कैसे कम कर सकते हैं उसके लिए यह प्लानिंग हुआ है गत महिना में सुप्रीम कोड के जट साहब भी आये थे इसमें में मिटिंग लिया था सभी वागों से और सभी वागों की जुआबदारी बताई गई थी और उसके ताहत पालन करने का निर्देश दिया गया था जिसे मुख्य रूप से होता है रोल की वैस्ता टर्निंग अगर ना हो जहां पर दुरुघटना गरस्त हो उन पर चिन्ना अंकित करें और उस पर धीमी गती करें इस टाइब का दूसरा स्वास्ता इभाग की वर से अस्पतालों में वैस्ता ततकाल सुईदा उपलब्द हो और वहां उप्चार की वैस्ता सुनिस्चित की जाए है ना ट्रामा सेंटर्स कुलें तो इस टाइब का अलग अलग ज्वादरी दी गई है आर्टियो का बिना चलान के गाडियां चलती है जा आर्टियो टेक्स नहीं रहता पुरानी गाडियां चलती है इस श्वीड में च चल रहा है और सभी लोग अपने विभाग के परती अपने कारे के परती सजग है और हम सब लोग इसको द्यान देते हुए रोड ट्रेफिक एक्सिडेंट को कम करने में जुटे हुए हैं